कबाड़ बेचकर दो वक्त की रोटी का गुजारा करने वाले एक शख्स की इस हादसे में मौत हो गई। वो मोटरसाइकिल पर सवार था और सड़क किनारे से बोतलें इकट्ठी करने के लिए गलत दिशा में धीरे धीरे बाइक चला रहा था, लेकिन अपनी दिशा में फसाटे के साथ आ रही कार की चपेट में आने से वो उछलता हुआ सड़क किनारे दीवार से टकराया और उसका सिर फट गया। काफ़ी खून बहने के बाद उसने दम तोड़ दिया। हालांकि उसे अस्पताल पहुंचाया गया था, लेकिन तब तक उसकी मौत हो गई थी। चंडीगढ़ शिमला नेशनल हाईवे पाँच की ये तस्वीरें हैं, जहां शिवधार के पास कार और बाइक की टक्कर हो गई। सोमवार करीब ढाई बजे की ये घटना है। चंडीगढ़ शिमला राष्ट्रीय उच्च मार्ग पाँच पर कुमारहट्टी Solan के बीच शिवधार के पास ये हादसा पेश आया। उधर कार सवार लोगों को भी चोटें आई है, उन्हें भी इलाज के लिए अस्पताल पहुंचाया गया है। बताया जा रहा है कि यहां यातायात एक तरफा है। शिमला से चंडीगढ़ जाने वाला यातायात बाया बड़ोग टनल जाता है और चंडीगढ़ से शिमला जाने वाला यातायात शिवधार से होकर जाता है। फिलहाल थाना धर्मपुर पुलिस आगामी जांच में जुटी हुई है। कबाड़ बेचकर दो वक्त की रोटी का गुजारा करने वाले एक शख्स की इस हादसे में मौत हो गई। वो मोटरसाइकिल पर सवार था और सड़क किनारे से बोतलें इकट्ठी करने के लिए गलत दिशा में धीरे धीरे बाइक चला रहा था, लेकिन अपनी दिशा में फसाटे के साथ आ रही कार की चपेट में आने से वो उछलता हुआ सड़क किनारे दीवार से टकराया और उसका सिर फट गया। काफ़ी खून बहने के बाद उसने दम तोड़ दिया। हालांकि उसे अस्पताल पहुंचाया गया था, लेकिन तब तक उसकी मौत हो गई थी। चंडीगढ़ शिमला नेशनल हाईवे पाँच की ये तस्वीरें हैं, जहां शिवधार के पास कार और बाइक की टक्कर हो गई। सोमवार करीब ढाई बजे की ये घटना है। चंडीगढ़ शिमला राष्ट्रीय उच्च मार्ग पाँच पर कुमारहट्टी Solan के बीच शिवधार के पास ये हादसा पेश आया। उधर कार सवार लोगों को भी चोटें आई है, उन्हें भी इलाज के लिए अस्पताल पहुंचाया गया है। बताया जा रहा है कि यहां यातायात एक तरफा है। शिमला से चंडीगढ़ जाने वाला यातायात बाया बड़ोग टनल जाता है और चंडीगढ़ से शिमला जाने वाला यातायात शिवधार से होकर जाता है। फिलहाल थाना धर्मपुर पुलिस आगामी जांच में जुटी हुई है।